दोस्तों, चाणक्य नीति चाणक्य द्वारा रचित एक नीति ग्रंथ है जिसमें जीवन को सुखमय और सफल बनाने के लिए उपयोगी सुझाव दिए गए हैं। इस ग्रंथ का मुख्य विषय मानव समाज को जीवन के हर एक पहलू की व्यवहारिक शिक्षा देना है। चाणक्य एक महान ज्ञानी थे जिन्होंने अपनी नीतियों की बदौलत चंद्रगुप्त मौर्य को राजा की गद्दी पर बिठा दिया था। जानिए चाणक्य की कुछ ऐसी महत्वपूर्ण नीतियां जो आपको जीवन के किसी न किसी मोड़ पर काम आ सकती हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से।
दोस्तों, आचार्य चाणक्य जी बताते हैं, निर्धन व्यक्ति हीन अर्थात छोटा नहीं है, धनवान वही है जो अपने निश्चय पर दृढ़ है, परंतु विद्या रूपी धन से जो हीन है वो सभी चीजों से हीन होता है। आचार्य चाणक्य आगे बताते हैं, अच्छी तरह देखकर पैर रखना चाहिए, कपड़े से छानकर पानी पीना चाहिए, शास्त्र से शुद्ध करके वचन बोलना चाहिए और मन में विचार करके कार्य करना चाहिए। दोस्तों, विद्यार्थी को यदि सुख की इच्छा है और वो परिश्रम करना नहीं चाहता तो उसे विद्या प्राप्त करने की इच्छा का त्याग कर देना चाहिए। यदि वो विद्या चाहता है तो उसे सुख सुविधाओं का त्याग करना होगा, क्योंकि सुख चाहने वाला विद्या प्राप्त नहीं कर सकता और दूसरी तरफ विद्या प्राप्त करने वालों को आराम नहीं मिल सकता। आचार्य चाणक्य आगे बताते हैं, कभी लोग क्या नहीं देखते, स्त्रियां क्या नहीं कर सकती, मदिरा पीने वाले क्या क्या नहीं बकते और कौए क्या क्या नहीं खाते। दोस्तों, भाग्य की शक्ति अत्यंत प्रबल है। वो पल भर में निर्धन को राजा और राजा को निर्धन बना देता है, वो धनी को निर्धन और निर्धन को धनी बना देता है। आचार्य चाणक्य आगे बताते हैं, लोभियों का शत्रु भिखारी है, मूर्खों का शत्रु ज्ञानी है, व्याभिचारिणी स्त्री का शत्रु उसका पति है और इन चारों का शत्रु चंद्रमा है। दोस्तों, जिसके पास न विद्या है, न तप है, न दान है और न धर्म है, वो इस मृत्यु लोक में पृथ्वी पर भार स्वरूप मनुष्य रूपी पशुओं के समान घूम रहा है। वास्तव में ऐसे व्यक्ति का जीवन व्यर्थ है, क्योंकि वो समाज के किसी काम का नहीं है। आचार्य चाणक्य आगे बताते हैं, शून्य हृदय पर कोई उपदेश लागू नहीं होता, जैसे मलयाचल के संबंध से बांस चंदन का वृक्ष नहीं बन जाता। दोस्तों, जिनको स्वयं बुद्धि नहीं है, शास्त्र उनके लिए क्या कर सकते हैं, जैसे एक अंधे के लिए दर्पण का क्या महत्व हो सकता है। इस पृथ्वी पर दुर्जन व्यक्ति को सज्जन बनाने का कोई उपाय नहीं है, जैसे सैकड़ों बार धोने के उपरांत भी गुदा स्थान शुद्ध इंद्री नहीं बन सकता। आचार्य चाणक्य बताते हैं, अपनी आत्मा से द्वेष करने से मनुष्य की मृत्यु हो जाती है।
दूसरों से अर्थात शत्रु से द्वेष के कारण धन का नाश और राजा से द्वेष करने से अपना सर्वनाश हो जाता है, किंतु ब्राह्मण से द्वेष करने से संपूर्ण कुल का ही नाश हो जाता है। दोस्तों, बड़े बड़े हाथियों और बाघों वाले वृक्ष में वृक्ष का कोट रूपी घर अच्छा है। पके फलों को खाना, जल का पीना, तिनकों पर सोना, पेड़ों की छाल पहनना उत्तम है, परंतु अपने भाई बंधुओं के बीच में निर्धन होकर जीना अच्छा नहीं होता है। आचार्य चाणक्य आगे बताते हैं, ब्राह्मण वृक्ष है, संध्या उसकी जड़ है, वेद शाखाएं हैं, धर्म तथा कर्म पत्ते हैं। इसलिए ब्राह्मण का कर्तव्य है कि वो संध्या की रक्षा करे, क्योंकि जड़ के कट जाने पर पेड़, पत्ते और शाखाएं कुछ भी नहीं रहता। दोस्तों, जिसकी माता लक्ष्मी है, पिता विष्णु है, भाई बंधु विष्णु के भक्त हैं, उनके लिए तीनों लोक ही अपने देश होता है। आचार्य चाणक्य आगे बताते हैं, अनेक रंग और रूपों वाले पक्षी शाम को एक वृक्ष पर आकर बैठते हैं और प्रातःकाल दसों दशाओं में उड़ जाते हैं। ऐसे ही बंधु बांधव एक परिवार में मिलते हैं और बिछड़ जाते हैं। इस विषय में शोक कैसा। दोस्तों, जो बुद्धिमान है वही बलवान है, बुद्धिहीन के पास शक्ति नहीं होती। जैसे जंगल में सबसे अधिक बलवान होने पर भी हाथी मतवाला खरगोश के द्वारा मारा जाता है। यदि भगवान जगत के पालन करता है तो हमें जीने की क्या चिंता है। यदि वे रक्षक ना होते तो माता के स्तनों से दूध क्यों निकलता। यही बार बार सोचकर लक्ष्मीपति अर्थात विष्णु, मैं आपके चरण कमल में सेवा हेतु समय व्यतीत करना चाहता हूँ। दोस्तों, आचार्य चाणक्य बताते हैं, अन्न की अपेक्षा उसके चूर्ण अर्थात पिसे हुए आटे में दस गुना अधिक शक्ति होती है। दूध में आटे से भी दस गुना अधिक शक्ति होती है। मांस में दूध से भी आठ गुना अधिक शक्ति होती है और घी में मांस से भी दस गुना अधिक बल होता है। दोस्तों, साग खाने से रोग बढ़ते हैं, दूध से शरीर बलवान होता है, घी से शक्ति बढ़ती है और मांस खाने से मांस ही बढ़ता है।
दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही अपने दोस्तों में इसे शेयर करें और रोज़ाना इसी प्रकार के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों, मिलते हैं एक इसी प्रकार के नॉलेजेबल वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।